वो कलदम जमातें जो मुसल्ला हैं वो जो फिरकावारियत में रही हैं वो आपके साथ पंजाब में इतहादी है वो आपकी पार्लेमानी पार्टी मीटिंग में बैठते हैं शेख रशीद साब में का बैंड नहीं आप कह रहे हैं यह आपको बताऊं मौड रस में आपका स्वगट है दोस्तो आज पाक मीडिया ति एल पी के प्योतेस के बार में बात कर रहें TLP फिर से सड़क पे निकल आई है इस दिमान के साथ कि फ्रांस के एमबेसेटर जो पाकिस्तन में है उनको पाकिस्तनी सरकार निकल दे तो उसके बाद पाक मीडिया कह रहा है कि TLP को तो पाकिस्तन ने बैन कर दिया था तो TLP कैसे फिर से निकल आई तो उसके जवाब में पाक पाकिस्तान में बिना किसी परेशानी के कारवाई कर रहे है और पाकिस्तानी सरकार उनके खिलाब कोई एक्षन नहीं ले रही तो पाकिस्तान यहां पर मान रही है कि बैंड आउटफिट पाकिस्तान में ओपन ली जो चाहे वो कर सकते हैं दोस्तों यह वीडियो बहुत ही कर रहे हैं कल का बीना ने इसका फैसला करना है बहुत सी इसके अंदर हमें इंडिसाइसिवनेस नज़रा रही है हकूमत की तरफ से छे माँ पहले जिस का बीना ने फैसला किया कि इनको बैंड करना है छे माँ तक वो यह पूरा इशुकातर का शिकार रहा नहीं सर डिन ववार चौधरी साब से भी बात कर रही तुपिकुषन zachाफा के लोग नहीं।rice अबी विलेक्शन लड़ा इंपई उन्का बेटा है मंजाब की प्टी आयगी पार्लिहमाै प्रणी की मी hambola कॉ तो ये तो हमारे सिस्टम के अंदर ग्रेव लूप होल्स है ना? पंजाब के मुख्लिव जिलों में पंजाब हकूमत के सरकारी फंड्स की तख्तियों पर उनके नाम लिखे हुए हैं उधर आप उनके साथ बैटे हैं यहां गहर मुसल्ला लोग जो आपको आपका एहद याद दिलाने के लिए आपके बुज़रा के दसकत याद कराने के मैंन अभी आपको इसने कहानी क्या सुनाइए हकूमत में वो जो मैं आपने कहा हूं फ्राउड माँ ओम उसको परसूप नहीं किया मैं आपको इतला दे दूम आज दूस बारा साल से जयाद हो गए हैं सुप्रीम कोट में तो इने ने सिपाय सहाबा को भी परसु नहीं किया इनसे पूछें जो 12 साल पहले केस जम्द कराया था बेंड आउटफिट का सुप्रीम कोट में आज तक उसका पता किया कि सुप्रीम कोट में उसके साथ क्या हुआ? आप मुझे ये बताईए कि रियास्त के कॉल औफ एल में तजाद क्यों है? ये बताईए क्यों है? ये बताईए कोई और टेक केर कर लेगा और ये टाइमिंग ऐसी हो गई कि कोई और को नराज करने के बाद आप उनसे टेक करने की तबको नहीं कर सकते हैं अब आपकी अपनी एहलियत का इम्तिहान है और ये जो ने ड्रामा किया कि हम कावीना में ले जाएंगे क्या कावीना में वजीर एमने नहीं होते? आप असमबली में तो इसलिए लेके नहीं तालुक रखें अएक से वकास भाइ माज इसके अंदर रिलिजिए ओवर टोन इतनी है ये बहुत तुझा घटांजर I am a but where do you make it into a law and order issue, where do you put that fine line, for instance, noon के टाइम पर क्या हुआ, अब क्या हो रहा है, I understand what you mean, but where do you draw the line, and who is supposed to draw that line? देखे, मैं मैं यह समझता हूँ, at the end of the day, जो हुक्मरान है, उन्होंने गुफ्तबू करनी है इन आशकान रसूल के साथ, इन लोगों के साथ, क्योंकि अगर आप कहते हैं कि हम स्टेट फंक्शनरीज हैं, आप कहते हैं कि हम गर्मनेट ओफिशल्स हैं, आप कहते हैं कि आप ही इन से बात करेंगे, आप ही ने इन से बादा किया था, जो आपने अहद किया था, जो आपने दस्खत किये थे, उस वक्त आपके जहन में क्या चल रहा था? So ये बड़े पूरली थॉट आउट आउट आक्शन्स है हकूमत के? प्राइम जो वदीर दाखला है, इतना बड़ा इशू जो तमाशा बना चंद महीने पहले जो शाहत्ते होई, आज काने रसूल और पुलीस वालों की, वदीर दाखला मूट चोड़के चले गए, उसके बाब प्राइम ये महंगाई से संगीन इशू है, महंगाई पर तो नही सवाल है, आपने कहीं तो जवाब हलका सा दे दिया था कि जिनकों पर किये बैठे थे था वो अधर हैंने, आज अगर इन दिस बिद्धे बीगि इंड, दिस वीडिए और अफ तो फोडीय पर आज घीज़ के इन के दुदीर इनद चले डोस्तों इस वीडियो पर बाठक है तो पाकमिट्यार जो कहाँ कि इमरान खान तीयलपी पर कोई डीसिजन नहीं ले पाड़ 해요 तो फायत्य पर कोई decision दिसेशन एसलीए नहीं ले पाड़ 해요 कई इमरान खान को पता है कि डीपी के पीछे कौन है और TLP के पीछे जो है उनके सामने इम्रान खान की कोई ओकार नहीं है वो चाहे तो इम्रान खान को दो सेकेंड में पाकिस्तान के PM के पोजिशन से निकल सकते हैं तो इसलिए TLP के आगे इम्रान खान पुरा लेट गया है और यह जो बंडे है TLP के पीछे वो असल में पाकिस्तान को चलाते हैं और यह बंडे पाकिस्तानी आर्मी के है पाकिस्तानी आर्मी TLP के इस्तेमल सरकारों को गिराने के लिए करती है या सरकारों को वार्निंग देने के लिए करती है इसलिए भी İmran Khan भी डिरा हुआ और पाकिसारी जो कहा कि TLP को इम्रान सरकार ने बैंड कर दिया था तो TLP को बैंड करने की औकात इम्रान खान के नहीं है इम्रान खान शिफ अपने आपको मस्बूत दिखाने के लिए कहाथा कि मैं TLP को बैंड कर रहा हूं पर उस document को जिसमें इम्रान खान ने कहा था कि मैं TLP को ban कर रहा हूँ उस document को Supreme Code में ले जाके Supreme Code से मंजूरी लेनी थी पर इम्रान सरका ने एक कुछ नहीं किया इम्रान सरका नाशिप अपनी तरफ से कारभी खतम करके उसे फेक दिया उसे Supreme Code में लिख इहीं नहीं किया तो इसलिए TLP का जो ban है वो कभी complete हुआ ही नहीं तो इसलिए TLP अभी Pakistan में ban नहीं है और Pakistan पाकिस्टानी मीडिया इसे follow up भी नहीं किया तो इसलिए अभी पाकिसनी मीडिया है रान हो रही कि TLP, जिसे इम्रान खान ने कहाता कि हम बैंड कर रहे, वो तो बैंड है ही नहीं, तो पाकिसनी मीडिया अगर ऐसी चीज़ों का follow-up नहीं करेगी, तो ऐसी हरकत होगी, क्योंकि इम्रान खान एक नौतन की बास है, इम्रान खान बोलता कुछ और है Hai और करता कुछ और पाकीардि atrás ने यही अरकत बहुत सरे और बैंट ग्रूपों के साथ भी आध और इसे लिए पाकी eli potassium के last में है कि पाकी आसंड ऑगर्पर इत क्र 크게 करता रहा है और इसलिए घृष्सता नहीं कती जब हो कहता है कि बैंट आउटफिट पाकिस्तान में ओपन ली कारबाई नहीं कर सकते क्योंकि सब को पता है कि पाकिस्तान का पूराना खेल है और इम्रान सेर का सिर्फ नहीं प्लेयर है और आखिर मैं सब्सक्राइब कर साथ किpse नहीं में और इम्रान सरकार सार्फिज सब्सक्रार नहीं अभी भीकिषा नाख bastard मैं चाहिए को सब्सक्राइब करना मन भूलेगा थांक यू वरी मच्छ